Welcome back friends, this is my first Q and A video. इस Q and A video series के थ्रू नवंबर मंथ में जितना क्वेश्चन मुझे पूछा गया था कवर करने का पूरा कोशिश करूंगा। एक्चुअली बहुत सारा क्वेश्चन एकोमुलेट हो चुका है, सब क्वेश्चन को शायद इसी महीने में कवर करना पॉसिबल नहीं हो पाएगा। So never mind, those question will be picked up on next month. ये क्वेश्चन देखो, ये बहुत ही इंटरेस्टिंग है, उसके साथ साथ इंपॉर्टेंट भी है। तो इनका क्वेश्चन है, VFD के थ्रू क्या हम लोग रियली एनर्जी सेव कर सकते हैं? अगर सिंगल सेंटेंस में इसका आंसर दिया जाए तो पार्शियल लोड में जब मोटर ऑपरेट करेगा तभी हम लोग एनर्जी सेविंग कर सकते हैं VFD यूज़ करके। मैक्सिमम स्टूडेंट के लिए ये आंसर कंफ्यूजिंग होगा। तो चलो आज हम लोग डिस्कस करेंगे how does VFD save energy consumption for induction motors. VFD use करके हम लोग अप टू 90% एनर्जी सेव कर सकते हैं। प्रैक्टिकली VFD use करके कैसे एनर्जी सेविंग पॉसिबल होता है वो समझने के लिए हम लोगों को ये मोटर पंप का अरेंजमेंट जो प्रैक्टिकली इंडस्ट्री में यूज होता है that will be considered. Industry में लगभग 90% मोटर induction motor होता है और उस मोटर को किसी ना किसी पंप या फैन के साथ कपल किया जाता है। अब मान लेते हैं ये पंप यूज़ किया जा रहा है वाटर फ्लो कंट्रोल करने के लिए। तो इंडस्ट्री में कभी हम लोग को ज़्यादा फ्लो चाहिए, कभी कम फ्लो चाहिए, तो जैसा सिस्टम में रिक्वायरमेंट होगा उस हिसाब से फ्लो को हम लोगों को कम ज़्यादा करना पड़ेगा। अब देखो इंडस्ट्री में दो टाइप का मोटर यूज़ किया जाता है, one is fix speed motor, another is variable speed motor. अगर हम लोग फिक्स स्पीड मोटर यूज़ करते हैं तो उस केस में फ्लो का डिमांड ज़्यादा हो कम हो, लेकिन मोटर अपना रेटेड स्पीड में जो कि उसका फुल स्पीड है उसमें ही रोटेट करता रहेगा, स्पीड में कुछ चेंज नहीं होगा। लेकिन वेरिएबल स्पीड मोटर के केस में अकॉर्डिंग टू फ्लो जो मोटर का स्पीड को हम लोग वेरी करते हैं। इसका मतलब अगर फ्लो ज़्यादा ज़रूरत है तो मोटर का स्पीड बढ़ा देते हैं, और अगर फ्लो कम चाहिए तो मोटर का स्पीड घटा देते हैं। और ये स्पीड वेरिएशन पॉसिबल कैसे होता है? VFD use करके। अब एक क्वेश्चन मन में जरूर आ रहा होगा, अगर मोटर का स्पीड फिक्स्ड रहेगा तो हम लोग फ्लो को कंट्रोल कैसे करेंगे? तो फ्लो को कंट्रोल करने के लिए यहाँ पे वाल्व का यूज़ किया जाता है। हम लोग घर में जैसे टैप का ओपनिंग कम ज़्यादा करके फ्लो को रेगुलेट करते हैं, बस उसी तरीके से यहाँ पे वाल्व का ओपनिंग को कंट्रोल करके फ्लो को कंट्रोल किया जाता है। मोटर फिक्स स्पीड में ही रोटेट करता रहता है। तो इस केस में अगर वाल्व ओपनिंग और फ्लो का कर्व हम लोग देखेंगे, जैसे ही वाल्व ओपनिंग बढ़ता है फ्लो भी बढ़ते जाता है। अब अगर हम लोग VFD use करते हैं और उसके थ्रू मोटर का स्पीड को वेरिएशन करते हैं तो यहाँ पे वाल्व नहीं रहता है और फ्लो को रेगुलेट किया जाता है मोटर के स्पीड के थ्रू। तो मोटर का स्पीड जैसे बढ़ता है फ्लो भी बढ़ते जाता है। जब हम लोग फिक्स स्पीड मोटर यूज़ करते हैं तो ये फ्लो कंट्रोलिंग मेथड को थ्रॉटलिंग प्रोसेस कहा जाता है। जब हम लोग वाल्व का ओपनिंग कंट्रोल करते हैं और फ्लो को उस हिसाब से कंट्रोल किया जाता है, तब मोटर तो अपना फिक्स स्पीड में रोटेट कर ही रहा है ना, इसलिए फ्लो का अमाउंट जब बहुत कम है तब भी मोटर बहुत ज़्यादा एनर्जी ड्रॉ करता है। अब इस कर्व में देखो, फ्लो के साथ साथ मोटर जो पावर ड्रॉ करता है उसमें किस तरीके से चेंज आता है। फर्स्टली हम लोग कंसिडर करते हैं जब वाल्व को हम लोग कंट्रोल कर रहे हैं, तो इस कर्व से हम लोग देख सकते हैं जब फ्लो का अमाउंट बहुत कम होता है तब भी motor considerable amount power consumption करता ही है।
लेकिन अगर हम लोग VFD यूज़ करते हैं और मोटर का स्पीड वेरी करता है फ्लो कंट्रोल के लिए, तब काफ़ी ज़्यादा एनर्जी सेव किया जा सकता है। अब ये एनर्जी सेविंग पॉसिबल कैसे होता है, ये समझने के लिए लॉ ऑफ एफिनिटी को थोड़ा समझना पड़ेगा। ये बेसिकली एक मैकेनिकल इंजीनियरिंग का कॉन्सेप्ट है, बहुत ही आसान कॉन्सेप्ट है, इसको आराम से समझ सकते हो। देखो, जो पावर कंजम्पशन फैन या मोटर का होता है ना, वो स्पीड के क्यूब के साथ प्रोपोर्शनल होता है। इसे हम लोग देख सकते हैं, जब हम लोग स्पीड कंट्रोल करते हैं फ्लो कंट्रोल करने के लिए, तो मोटर किस तरीके से पावर ड्रॉ करता है। अब यहाँ पे एक चीज़ नोटिस करो, जब 100% फ्लो है तब दोनों केस में ही मोटर सेम पावर ड्रॉ करेगा। तो अगर हम लोगों का एप्लीकेशन इस टाइप का है जहाँ पे फ्लो चेंज करने का ज़्यादा ज़रूरत नहीं है, तो उस केस में VFD यूज़ करने का कोई मतलब नहीं है, क्योंकि एनर्जी सेविंग उस केस में पॉसिबल ही नहीं है। लेकिन मैक्सिमम इंडस्ट्रियल एप्लीकेशन में देखा जाता है फ्लो हमेशा 100% पे ऑपरेट करने का ज़रूरत नहीं पड़ता है, फ्लो को कम करने से भी काम चल जाता है। तो अगर हम लोगों को 50% फ्लो चाहिए तब देखो कितना ज़्यादा पावर कंजम्पशन में डिफरेंस है। सो VFD यूज़ करके हम लोग इतना पावर सेविंग कर सकते हैं। But one thing you must remember, अगर फ्लो 100% हो तो दोनों केस में पावर कंजम्पशन सेम ही होगा। So I hope now your concept is clear. अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। This question is on induction motor. अगर induction motor में रोटर स्लॉट के जगह पे स्टेटर स्लॉट को हम लोग स्क्यूड करें तो क्या मैग्नेटिक लॉकिंग को प्रिवेंट करना पॉसिबल होगा? The answer is big yes. लेकिन अब यहाँ पे एक क्वेश्चन तुम्हारे मन में आ सकता है, तब रोटर स्लॉट को स्क्यू करने का क्या जरूरत है, स्टेटर स्लॉट को हम लोग कर सकते थे। इससे एक्चुअली मैग्नेटिक लॉकिंग तो रिड्यूस हो जाएगा और यूनिफॉर्म टॉर्क भी प्रोडक्शन हो जाएगा, लेकिन स्टार्टिंग टॉर्क में रोटर स्क्यू बार से जो एडवांटेज मिलता है that will not be achieved. ये सब कॉन्सेप्ट अच्छे से समझने के लिए रोटर बार को स्क्यूड करने से एक्चुअली मैग्नेटिक लॉकिंग प्रिवेंट होता कैसा है ये जानना बहुत जरूरी है। इस कॉन्सेप्ट के ऊपर ऑलरेडी एक वीडियो मैं बना चुका हूँ, इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन एंड I button में दे दूंगा, तुम उसे देख सकते हो। So that's all for now, मिलते हैं इस सीरीज का नेक्स्ट वीडियो में।